Guys welcome back to amplifier connection. तो भाई देख चुके हो यहाँ पे एक्सपेरिमेंट चल रहे हैं भाई साहब, लगा रहे हैं capacitor लोग Speaker पे, बेस बढ़ा लो, बेस बढ़ा लो, ये लगा दो capacitor, वो लगा दो, बेस बढ़ जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो क्या सच में ये काम करता है या नहीं करता है, तो इस वीडियो में इसी टॉपिक पे बातें करने वाले हैं। देखो क्या चल रहा है कि यूट्यूब पे कुछ भी डाल देते हैं लोग बना बना के, और वो फिर बंदे मेरे से पूछते हैं, या कई और बंदे भी हैं जो मतलब ज़्यादा सिखाते हैं लोगों को, बताते हैं कि ये कर लो वो कर लो, ठीक है। तो उनमें से मैं भी हूँ, तो मैं बताता हूँ कि भाई ऐसा नहीं करना चाहिए, ये करना चाहिए। तो मेरे पास मैसेज आते हैं कि सर ये जो capacitor लगाते हैं Speaker के ऊपर, क्या ये काम करता है या नहीं करता है, क्या ये हमें लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। तो देखो सबसे पहली चीज़ है, अगर आप किसी वीडियो को देख के ये एक्सपेरिमेंट करते हो तो अगर आप प्रैक्टिकल करके देखोगे तो आपको ज़्यादा नॉलेज मिलेगी कि ये काम करता है या नहीं करता है, ठीक है। बट क्या होता है कि कुछ लोग डरते हैं ऐसा करने से कि कहीं एम्पलीफायर ख़राब ना हो जाए या फिर जो Speaker है वो ख़राब ना हो जाए। तो इसी बारे में हम बातें करने वाले हैं, क्या ये लगाना सही है या नहीं है। तो देखो सबसे जो पहली चीज़ होती है वो होती है, आपने कई बार ट्विटर जो होता है वो देखा होगा, तो उसके टर्मिनल्स पे भी एक जो capacitor है वो लगा रहता है, ठीक है। तो वैसे ही जो capacitor लगा होता है वो एक तरीके से जो पैसिव क्रॉसओवर होता है उसका काम करता है, लेकिन वो एक प्रॉपर तरीका नहीं होता। पैसिव क्रॉसओवर का ये capacitor लगा देना ये कोई एक तरीका नहीं होता। हालांकि ये जो फ्रीक्वेंसियों को तो ये फिल्टर करता है, इसमें कोई दोहराई वाली बात नहीं है। अगर स्पीकर्स के Terminal पे आप कोई capacitor लगाते हो तो आपको साउंड में फ़र्क दिखेगा, बिल्कुल दिखेगा। कोई भी आप मान लो माइक्रोफैड के हिसाब से, जैसे 10 माइक्रोफैड, 50 माइक्रोफैड, 100 माइक्रोफैड, 1000 माइक्रोफैड, ऐसे कर करके अगर मान लो आप अलग-अलग capacitor लगाते हो तो आपको साउंड में बिल्कुल फ़र्क दिखेगा, आप करके देखना। लेकिन ये एक सही तरीका नहीं है किसी भी Speaker पे ऐसे मुंह उठा के कुछ भी capacitor लगा देना, ठीक है। इससे अच्छा है कि आप कोई पैसिव क्रॉसओवर ले लो। आपके पास मान लो Speaker है, वूफर है या ट्विटर है, मिड है साथ में, तो three way, two way, one way ऐसे करके पैसिव क्रॉसओवर आते हैं। इतने महंगे भी नहीं होते, अगर आप कम वोल्टेज के लेते हो तो इतने महंगे भी नहीं होते वो, ठीक है। तो इस तरीके से वो आप बने बनाए ले सकते हैं, वो यूज़ कर सकते हैं। अगर आप डायरेक्ट capacitor किसी Speaker पे लगाते हो तो उसमें क्या होता है कि आ, कुछ कुछ चांसेज होते हैं जिसमें कि एम्पलीफायर में दिक्कत आ सकती है कैपेसिटेंस वगैरह की वजह से। तो वैसे तो इतना मोटी दिक्कत है भी नहीं, आप यूज़ करना चाहो तो यूज़ कर भी सकते हो, बट हल्की सी दिक्कत होती है, वो मैं किसी नेक्स्ट वीडियो में देखूंगा, या इस टॉपिक पे भी बातें करेंगे।
ठीक है। बाकी अगर आप वैसे ही इसके अंदर यूज कर रहे हो capacitor को तो इसमें भी एक दो बात का ध्यान रख लेना कि जो आपका एम्पलीफायर है उसकी पावर को देख लेना, और जो capacitor की वोल्ट है यहाँ पे जैसे देखो 50 वोल्ट लिखा हुआ है, तो ये आप चीज़ नोट कर लेना कि आपके एम्पलीफायर की पावर capacitor से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। यानी कि जो आउटपुट में वोल्टेज आती है, एसी वोल्ट आती है, वो इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है गाइस। तो इन बातों का बस थोड़ा सा ध्यान रखना है। और capacitor को किस तरीके से यूज करना है, दोनों इस तरीके से Terminal पे पैरेलल करके यूज करना है या फिर सीरीज करके यूज करना है, तो ये सारी की सारी चीज़ें हम प्रैक्टिकल करके देखेंगे हमारी अगली वीडियो में, और अलग-अलग माइक्रोफैराड के capacitor लेके अलग-अलग तरीके से टेस्ट करेंगे कि कौन सी कौन सी फ्रीक्वेंसियाँ किन किन capacitor में कौन सी कौन सी फ्रीक्वेंसियाँ निकलती हैं, बेस किसके अंदर ज़्यादा आती है, मिड किसके अंदर ज़्यादा आती है या ट्रेबल किसके अंदर ज़्यादा आती है। तो ये सारी चीज़ें हम प्रैक्टिकल करके देखेंगे किसी वीडियो में। तो तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।